पतास नगर थाना शेत्र अंतरगत देविथला में जमीन को लेकर विवाद हुआ, विवाद में एक यूवाक और उसके माता पिता घायल हो गया बताया जा रहा है कि जमीन को लेकर दो भाईयों में काफी समय से विवाद चल रहा था बताया जा रहा है कि एक भाई दहरदूर में निवासवत है जो कि जमीन की खरीद परोगत का भी काम करता है जो एक दिन पहले जमीन पर कबसे को लेकर कुछ लोगों के साथ देविथला आया था देवितला निवासी राजेंद्र खरना का आरोप है कि उनकी देवितला में पुष्टैनी जमीन है जिस पर काफी समय से विवाद चल रहा है जो कोट में भी विचाबादीन है इस पूरी जमीन पर उनका भाई दिनेश खरना जबरदस्ती कबजा करने का प्रयास कर रहा है उनके द्वारा जब इसका विरोध किया गया तो उनका भाई दिनेश और उसके साथ आए हुए जमीन खरीद परोग करने वाले व्यक्तियों द्वारा मारपीर शुरू कर दी गई उनके बेटे ने जब इसका विरोध किया तो उन्होंने इस पर भी जानलेवा हमला बोल दिया जिसके बाद उन्होंने मुश्किल से अपनी जान बचाए विकास नगव सिंदरपाल सिंग की रूपॉर्ट जमीन है इसके लिए जमीन के लिए दिला ला रखे दिरादम से और हमारे उपर जानमान का हमला करता है बार बार करका साथ कि हैंगल क्यव जमीन यहां इतने भयियों हैं पिर कर राइक बचाहे हैं एक रूपजा करेंगे बास मद्य रखे दिलने को कि अवन-नों ने का कि कर लाई हम कल कव्जा करेंगे हैंगल काराइग्य करना हमारे ओफर हमने विकास नग कर यार्थ तो भाय ने भी पक़्वलिय कितनी जमीन है आप मों यह हमारी जो नमबर है यह सव अभिगे का नमबर है हमारा इसकरन यह था कि यहाँ पर कुछ लोग आये थे कपजे के लिए दो डिलार आये चरबा से और फिर अभी कल चाचा लोग सब आये थे जिन बोला कि हम कल कपजा करेंगे और जैसे वो कपजा करने आये तो वैसे हमारे उपर उन्होंने हमला किया जिसमें से चार सरदार थे और एक दिलार विसमें सामिलताज तो जब हमला पापा के उपर किया तो मैं बचाओ के लिया जिसमें से चाचा ने कार से तलवार निकाली है मेरे उपर हमला कर दिया अंदर निवासी देवी थला विकासनगर ने एक थाना विकासनगर में जो कि उसके भाई के विर दिद्धी गई है इसमें आरोफ लगाया कि इसके भाई दोरा उसके एक जमीन को लेकर मारपीडादी की गई है तो उक्ते समंध में हमारे दोरा है मेरदेशित कर दिया गए कि के जांच कर आफसर कारवाई करें